तो हेलो गाइस, स्वागत है आपका gyani indori YouTube channel में। आपने पुराने वीडियो को बहुत सारा प्यार दिया, इसके लिए धन्यवाद। और अब हम आपके लिए लेकर आए हैं एक नया वीडियो जिसमें आपको पूरे डिटेल में समझाएंगे कि सिक्के की उत्पत्ति कहाँ से हुई है और सिक्के का पूरा इतिहास। तो देखते रहिए अंत तक।
भारत दुनिया के कुछ उन चुनिंदा देशों में से है जिन्होंने सबसे पहले सिक्के की उत्पत्ति की। छठी शताब्दी में जनपद काल में बनने वाले सिक्कों को पुराण, कर्षपना और पना कहा जाता था। इन सिक्कों की उत्पत्ति में गांधार, कुटाल, कुरु, पांचाल्य, शाल्य, सौराष्ट्र जैसे राष्ट्र शामिल थे और इन सिक्कों का आकार भी अलग-अलग था और इन सिक्कों को अलग-अलग चिन्ह के साथ बनाया जाता था। इसके बाद मौर्य साम्राज्य के चंद्रगुप्त मौर्य जी ने सोने, चांदी, कांच तथा तांबे के सिक्कों का निर्माण करवाया। चंद्रगुप्त मौर्य के समय चांदी के सिक्के को रुप्य रूपा, सोने के सिक्के को स्वर्ण रूपा तथा तांबे के सिक्के को ताम्र रूपा और शीशे के सिक्के को शीश रूपा कहा जाता था। इसके बाद इंडो ग्रीक कुषाण राजाओं ने सिक्कों पर तस्वीरें अंकित करने की शुरुआत कर दी। यह परंपरा आठवीं शताब्दी तक चली। इसके से प्रभावित होकर कई सारे राजाओं ने अपने खुद के सिक्के बनाना शुरू कर दिए। साल 1600 आते आते ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के आने से पहले यह सिक्के प्रचलित हो चुके थे और बहुत प्रसिद्ध हो चुके। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने भारत में पाउंड लाने की बहुत कोशिश की, लेकिन यह कोशिश नाकामयाब रही। साल 1717 में अंग्रेजों ने मुगल राजा फारूक सियार से ब्रिटिश मुद्रा को बॉम्बे प्रिंट में बनाने की इजाज़त ले ली। ब्रिटिश राजा ने सोने के सिक्कों को कैलोरिन, चांदी के सिक्कों को एंग्लिना और तांबे के सिक्कों को कापरून कहा। छोटे-छोटे सिक्कों को टीनी कहा जाता था। 18वीं शताब्दी में सबसे पहले कागज की मुद्रा छापी गई।
खत्म, bye bye, tata, good bye, गया।